नमस्कार दोस्तों, gaw dehat Masti channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग फूल गोभी की कटाई करेंगे और उसको मार्केट में बिक्री करेंगे। किस टाइप का वहाँ पर कटाई करेंगे आप लोग को दिखाते हैं और कितना बड़ा बड़ा फूल हो गया है, किस टाइप का तरोताज़ा वहाँ पर फूल है आप लोग को दिखाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर करते रहिएगा। आइए वीडियो start करते हैं। दोस्तों हम लोग बाड़ी पहुँचने वाले हैं, आइए आप लोग को दिखाते हैं किस टाइप का गोभी का ग्रोथ हुआ है, ठीक है। दोस्तों ये देखिए हम लोग इस तरीके से फूल गोभी का खेती किए हैं। शुरू से लास्ट तक आप लोग को दिखाते आ रहे हैं, वो वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा कैसे हम लोग लगाए थे, कैसे इसका हम लोग, अ, अ, खुदाई किए थे, ग्रोथ स्पीड हम लोग कैसे किए, आप लोग को शुरू से लास्ट तक दिखाए हैं। और आज हम लोग finally आप लोग को दिखा रहे हैं किस टाइप का हम लोग का खेती बन के रेडी हो गया है। ये देखिए इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर लुक अच्छा दिख रहा है। ये देखिए छोटा-छोटा यहाँ पर पूरा यहाँ फूल के रेडी हो गया है। एक सप्ताह के अंदर में ये पूरा, अ, कटा के ख़त्म हो जाएगा, मार्केट में बिक्री हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से कटाई करने के बाद हम लोग इस एक जगह पे रखते हैं और इसको पत्ता सबको फिर हम लोग टूटा के अलग करके छांट देते हैं मार्केट में बेचने के लिए। आप लोग लाइव प्रूफ दिखा रही है, देखिए
ये देखिए दोस्तों, गोभी को कैसे करके इसको तोड़ रहे हैं, पत्ता को। इसको बेचने के लिए भी ले जाना। ये तो बहुत छोटा है। ये देखिए और भी है यहाँ।
ये बड़ा है,
क्या हाँ, फिर भी छोटा है, इससे भी बड़ा बड़ा रहता है।
ये बीज के अनुसार में छटा हुआ है, जैसा बीज रहेगा वैसा होता है और समय के अनुसार में बीज भी लगाया जाता है।
हाँ हाँ।
दूसरा टाइम में दूसरा बीज लगाएगा ना तो वो नहीं करेगा खेती। ये देखिए
ये देखिए इतना काट के लाया गया है, बहुत सारा आज बेचने के लिए ले जाया जाएगा। क्या हुआ?
हम लोग देखिए तोड़ के रेडी कर दिए हैं, ये देखिए इस टाइप का। और इसको थोड़ा यहाँ पर ढेंठा को काटना भी होगा, साइज करना होगा। ये देखिए इधर भी है। अभी फ-, अभी फर्स्ट टाइम है, ज़्यादा निकला नहीं है, अभी थोड़ा सा निकला है, अब अगला बार से ज़्यादा निकलेगा।
ये देखिए, और इधर इधर साग भी रखे हैं,
और इधर साग भी है, हम लोग इसका सब्जी बनाएंगे। बहुत कई साग को खाता है, बहुत कई नहीं खाता है साग को, जो इसके, इसके साथ में जो साग आता है
बहुत से सुखा भी देता है, सुखा के भी तो इसको बनाया जाता है।
अच्छा लगता है, इसका सब्जी भी अच्छा लगता है साग को। बहुत कोई खाता है, बहुत कोई नहीं खाता है।
यही कोबी ठोको नहीं ले जाइए, इसमें कीड़ा लगा इसको नहीं रहेगा। किनारे किनारे अच्छा है, उस सबको तोड़ के अपने घर में बनाइए।
हाँ। ये देखिए दोस्तों, धो के गोभी कितना सुंदर दिख रहा है, धोया हुआ है और ये झोला में रख दिया गया है। पापा बेचने के लिए ले जाएँगे इसको, अच्छा खासा अभी तो दाम मिल जाएगा। अभी हाँ, अभी शुरू शुरू ना है, इसीलिए थोड़ा छोटा छोटा।
रेडी हो गया है। झोला में इस तरह से हम लोग पैकिंग करते हैं, ये देखिए। तो दोस्तों हम लोग गोभी का कटाई कर लिए और उसको मार्केट में बेचने के लिए रेडी कर दिए, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं घर की ओर और, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छे एक टॉपिक वीडियो के साथ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
तब तक के लिए बाय बाय।